गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की इस क्लास में अपन अलंकार को कवर करने वाले हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको लगता है कि अलंकार बहुत टफ होता है, हमको नहीं आता, तो उनको आज मैं बहुत ही आसानी से अलंकार को पहचानने का तरीका बताऊंगी। सबसे पहले हम अलंकार के अर्थ की बात करेंगे। तो अलंकार को अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो पहला अलम और दूसरा बनता है कार। यहाँ पर अलम का अर्थ होता है आभूषण। अब देखो, आभूषण वो होता है जो महिलाएं धारण करती हैं, लेकिन यहाँ पर आभूषण का मतलब है कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को ही अलंकार कहा जाता है। क्लियर है? अलंकार मुख्यतः दो प्रकार का होता है बच्चे, ध्यान रखेंगे। एक होता है अर्थालंकार और एक होता है शब्दालंकार। बहुत ही आसानी से हम चीज़ों को समझेंगे, तो बहुत धैर्य के साथ आप बैठे रहें, आराम से आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। तो अलंकार के दो प्रकार, अर्थालंकार और शब्दालंकार। चलिए आगे बात करेंगे पहले हम अर्थालंकार का। अर्थालंकार के अंतर्गत हम देखेंगे उपमा अलंकार। अब ये उपमा अलंकार कैसे होता है, कैसे पहचानें कि उपमा अलंकार किसको कहते हैं, तो समझेंगे जब पंक्ति में योजक चिन्ह आ जाए, योजक मतलब जिसको आप डेस कहते हैं, है ना, तो जब पंक्ति में योजक चिन्ह आ जाए और योजक चिन्ह के साथ में सा, सी, से या फिर सरिस जैसा शब्द लग जाए, योजक चिन्ह तो रहेगा ही, लेकिन उसी के साथ सा, सी, से जैसे शब्द भी आपके जुड़े रहेंगे, तो वो होता है आपका उपमा अलंकार। क्लियर है? ये अर्थालंकार का ही एक पार्ट है बच्चे। देखिए जैसे कि एग्जाम्पल अपन देखते हैं, मुख चंद्रमा सा सुंदर है, तो यहाँ पर आप देखेंगे चंद्रमा के बाद में योजक चिन्ह लगा हुआ है, डैश लगा हुआ है, और उस डैश के साथ में ही सा लिखा हुआ है। ठीक है, तो यही यही आपका ट्रिक है, इससे आप पहचान लेंगे कि यह उपमा अलंकार है। क्लियर? दूसरा आप देखेंगे कर कमल सा कोमल है, तो कमल के बाद में भी आपको डैश दिख रहा है, है ना, और डैश के बाद में भी शा लगा हुआ है, तो यहाँ से आप आराम से पहचान सकते हैं कि उपमा अलंकार कौन सा होगा। डैश के साथ सा, सी, से या सरिस लगा हो तो वो आपका उपमा अलंकार होगा। एक छोटा सा ट्रिक है, बहुत आराम से आप याद रख सकते हैं। दूसरा देखेंगे अर्थालंकार के अंतर्गत ही एक आता है रूपक अलंकार। अब आप कैसे पहचाने कि ये रूपक अलंकार है कि नहीं? जब पंक्ति में केवल योजक चिन्ह आए और सा, सी, से न लगा हो। पहले वाले में हमने क्या देखा था, योजक चिन्ह के साथ सा, सी, से लगा होना चाहिए, लेकिन इसमें योजक चिन्ह के साथ सा, सी, से नहीं लगा होगा। ठीक है, तो वो कैसा अलंकार होगा, रूपक अलंकार होगा। जैसे एग्जाम्पल देखेंगे, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। आपको देख करके समझ आ रहा है क्या जो मैं बोल रही हूँ? योजक चिन्ह तो होगा लेकिन उसके साथ सा, सी, से नहीं लगा होना चाहिए, रूपक अलंकार है। एग्जाम्पल देखेंगे एक बार अपन क्या बोल रहा है एग्जाम्पल में, तो एग्जाम्पल बोल रहा है आपका, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ली हूँ। तो देखो योजक चिन्ह बीच में दिख रहा है लेकिन उसके साथ सा, सी, से नहीं लगा हुआ है, तो यह आपका रूपक अलंकार होगा। चरण कमल बंदव हरियाई, तो डेस के बाद में फिर से आप देख रहे हैं सा, सी, से नहीं लगा हुआ है, तो यह है रूपक अलंकार का ट्रिक। तो बहुत आराम से चीजें हमको समझ आ गई कि अगर डेस लगा है और नहीं लगा है तो क्या अंतर है। अब हम बात करेंगे अर्थालंकार के अंतर्गत ही उत्प्रेक्षा अलंकार का। कैसे पहचानेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार को? तो यदि पंक्ति में मनु, जनु, मनहु, मानो, जानो, आदि शब्द आता है तो वहाँ आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ठीक है, मनु, जनु, मनुहु, मानो, जानो आदि। जैसे देखो, ले चला साथ में तुझे कनक, ज्यों भिक्षुक लेकर स्वर्ण। अब बोलेंगे मैडम यहाँ पर तो कुछ भी नहीं आया है, तो बच्चे जनु, मनु, मानहु, जानो के साथ आप ज्यों त्यों भी जोड़ लीजिए। ठीक है, तो जहां भी शब्द में ज्यों त्यों दिख जाए आपको, वो आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। एग्जाम्पल देखो, नेत्र मानो कमल है, मानो आया है ना, तो मानो शब्द जहां दिख जाए उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। तो ऐसे करके आप चीजों को समझ सकते हैं। क्लियर है आपको? ये लाइन में ही दिख जाएंगे ये सारे शब्द, मनु, जनु, ये सभी चीजें। ठीक है, अब हम बात करेंगे अतिशयोक्ति अलंकार का। अतिशयोक्ति का मतलब क्या होता है? अतिशयोक्ति का मतलब होता है जब किसी बात का वर्णन बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर किया जाए तब वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, आगे नदियां पड़ी अपार। क्या बोल रहा है? आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार। राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। नदी आती है, बहुत ज्यादा तूफान आ रहा है, अब राणा सोच रहा है कि क्यों ना मैं चेतक उस पार पहुंचाऊं, पर वो अभी सोच ही रहा था, चेतक अपने आप उस पार चला जाता है। मतलब कितना लंबा लंबा फेंक रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मानवीकरण अलंकार। अब ये मानवीकरण अलंकार क्या होता है? तो जब प्राकृतिक चीजों में मानवीय भावनाओं के होने का वर्णन हो तब वहां मानवीय अलंकार होता है। जैसे कि फूल हंसे कलियां मुस्कुराई। अब बताओ क्या कभी फूल हंस सकता है? क्या कभी कलियां मुस्कुरा सकती है? ये तो मनुष्य करते हैं ना। तो वही बोल रहा है, प्राकृतिक चीजों में मनुष्य की भावनाओं को व्यक्त किया जाता है तो वहां आपका मानवीय अलंकार होता है। नेक्स्ट है शब्दालंकार। अब बच्चे शब्दालंकार मेनली तीन प्रकार का होता है आपका, एक अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार और श्लेष अलंकार। इसको भी हम बहुत आराम से समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अनुप्रास अलंकार के बारे में। इसका एक छोटा सा ही चीज आपको याद रखना है कि अगर वर्ण बार बार आए तो वहां अनुप्रास अलंकार होगा। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में। अब यहाँ पर वर्ण की बात हो रही है, शब्द और वर्ण अलग अलग होता है ना, वर्ण मतलब एक अक्षर। अब देखो च च च च आपको दिख रहा है बार बार, तो अगर वर्ण बार बार आए तो वहां क्या होगा आपका अनुप्रास अलंकार होगा। मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, मा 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 दिख रहा है ना, तो वर्ण बार बार आया जहां पर भी, वो कैसा अलंकार होगा? वो आपका अनुप्रास अलंकार होगा। यमक अलंकार देखते हैं, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए। देखो पहले वाले में हमने वर्ण का बात किया था, है ना, एक अक्षर को हम वर्ण कहते हैं। अब यहाँ पर हम शब्द पर फोकस करेंगे, तो एक ही शब्द जब बार बार आए तो वहां पर यमक अलंकार होता है। जैसे कि काली घटा का घमंड घटा, काली एक शब्द है, घटा एक शब्द है, घटा एक शब्द है। अब देखो यहाँ पर घटा घटा दो बार आया है ना, तो जब शब्द का रिपीटेशन हो तो वहां पर आपका यमक अलंकार होता है। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिका, ये बहुत बार आए हुए एग्जाम में, एकदम ध्यान से समझेंगे। शब्द जहां पर बार बार रिपीट हो वहां पर आपका यमक अलंकार होगा, और वर्ण जहां पर बार बार रिपीट हो वहां पर क्या होगा, वहां पर आपका ऊपर वाला अलंकार जो हमने देखा था, ठीक? ये दोनों ही ट्रिक आपने ध्यान रखना है। अनुप्रास अलंकार में वर्ण होता है। नेक्स्ट है आपका श्लेष अलंकार। एक शब्द के अनेक अर्थ हो, मतलब शब्द एक ही ठोक लिखा हो लेकिन उसके अर्थ अलग अलग हो। जैसे एग्जांपल देखो, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब शून, पानी गए न उबरे मोती माना शून। अब यहाँ पर पानी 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 बार बार यूज हुआ है, लेकिन हर एक पानी का अर्थ अलग अलग है। पानी का पहला अर्थ बोल रहे हैं मनुष्य के संदर्भ में है, जब इसका मतलब विनम्रता से है। वहीं मनुष्य में हमेशा विनम्रता होनी चाहिए, मतलब मनुष्य में पानी होना चाहिए, ठीक है। तो एक अर्थ ये निकल गया हमारे सामने। दूसरा, पानी का दूसरा अर्थ क्या बोल रहा है, तो देखो पानी का दूसरा अर्थ होता है आभा, तेज या चमक से है, जिसके बिना मोती का कोई मूल्य नहीं है। मतलब शब्द एक हो और अर्थ इसका अलग अलग हो जाए तो वहां पर क्या होगा, वहां पर आपका श्लेष अलंकार होगा, याद रहेगा।